ये लोग हम इंसान ही नहीं मानते हैं, तो फिर अपकी सिन्याल और कानून की बात करते हैं, हजारों सिन्टी कानून फेंडिंग पड़े हैं, हजारों हत्याई हो चुकी है जमीन विबाद को लेकर, साप सब्दों में आज हमें कठोर सब्द करना पर रहा है, बाकी जो हैं, य मद्धिपद्ध सिंग्रोली में लोग बकाईदा घर बना कर देते हैं, यह घर तोड़ते हैं, तिसल्द हमने का हम लोग जानूआ रहे हैं, तेखिए हम लोग को राजनिती करने का अज भी इंटेस्ट नहीं, कैसी हम लोग राजनिती कर पाएंगे, यह बार बार सवाल आत हम खेलना चाते हैं. नियोजन निती उसके बारे में थोड़ा सा तारकीक बातों को रखना जरूरी है, यह निती कितनी हद तक सही है, या फिर इस निती से नुकसान क्या है, आज जो सरकार अपने बचाओं में आंदुनकारी छात्रों को किसी दल का एजेंट बता रही है, तो इन सब चीजों प कहीं न कहीं किसी मानों की सब्यता संस्कृति का आधार होती है, यदि भासा समाप्त हो जाती है, तो वह समाज समूल नश्ट हो जाता है, आज उसके लिए असुरी जनजाती की बात करें, विरहरी की करें, या फिर अन्नी जनजातियों की बात करें, जो आनने वाले भविश तो मैं उन्हें संदेश देना चाहूंगा कि सबसे पहले हुए समिधान को ठीक से स्टेडी करें भारत एक देश से इस बात का जिक्र भारती समिधान में कहीं नहीं है बात करेंगे तो भारत एक देश बात करेंगे तो भारत एक नहीं हो सकता है परंपराएं एक नहीं है पहनने का तरीका एक नहीं है खाने का तरीका एक नहीं है गीत संगीत एक नहीं है और उतना तो छोड़िये जाती धर्म तो छोड़ देते हैं भगवान एक नहीं है 1903 में जब तमिल नाडू से कटकर तेलांगना का अंधर परदेश का तेलगू भासी के लिए जब निर्मान हुआ तो कोई विशिस भी बाद नहीं हुआ पुरे देश ने इस बात को कहने का बात रखा कि भाई ये देश को तोड़ने की बात है बंबे, महराष्ट और गुजरात दो भिस्व में टूटा तब किसी ने कोई बयान नहीं दिया अन्नी राज भी अलग हुए हैं लेकिन कोई विबाद नहीं हुआ अन्नी राज्जों ने अपने लिए कानून बनाए तब कोई विबाद नहीं हुआ लेकिन जारकन के लोग जब अपने अधिकार की मांग करते की तो याभी बात क्यूंब आता है चाहिए यहां के नियो जन नीती हो चाहिए यहां के स्थान नीती हो पूरे भारत को ठीका लेकर रखें हम लोग 40-40 समझ रहें आपकया होगा 40% सिटे नोक्रियां सिधे बेची जाएंगी आज यहीं भगल में आपका UGPG होस्टल है कितने सपनों के साथ आँखों में सपने लेकर चात्र त्यारी कर रहे हैं सब मिडिल क्लास फैमली से हैं खेती बारी करते हैं इनके परिबार मा जेवर गिर्वी रखकर भेज़ी है तो पिता जी घरों के पसुप को गिर्वी रखकर यहां तक भेज़ती है और इस कंडिशन में आप 40-40% सिधे बार को बेच रहे हैं और जब हम लोग आंदोलोन करते हैं तो आप समिधान की बात करते हैं उसमें आप जो लोकलीटी का बेरियर को डिलीट कर चुके हैं लोकल भासा के बारे में चर्चार नहीं होगी सिधे आप इंगलिश को लोकल लेंगवेज बना देए क्या यह आधार हो सकता है टेंप्रोरी वहाली में क्या इसके माध्यम से आप रोख सकते हैं आप जीलावाज सर्वे करते हैं, जीलावाज कौन सी भासाएं हैं, उसके आधार पर आप GSD के का पेपर सेट करते हैं, ये तो आप कर सकते हैं, ये तो समीधान का हननन नहीं होगा, जिस परकार उडिसा आपने उडिया लेंग्वेज को लेकर एक बेरियर बना देती है, आप के पास अब जीलावाज सर्वे करके जो इससे पूरुव और ती तियार जो दो तीन भासाइं क्योंकि भारत जारखन में एक भासाइं फॉसिवल नहीं है तो इसलिए मेरा मानना है कि आप जीलावाज सर्वे करते हुए इस टेंप्रोरी भाली को भी लोगों के पहुंच से अ जारखन की अस्थानिता परिभासित होगी एक कोलम में पुसिवल नहीं है जारखन विविद्दाओं का राज जिस बात को समझना हो हमारी एक भासा नहीं है बंगाल के तर्जपक्त हमारी एक भासा थे तो बिवाद ही नहीं होता तो जारखन में थोड़ टाइम भी जारखन बड़े दिलवालों का राज्य है उसके बाद सरकार सोचती हमने तो हमेशा ऐसी बाते कहीं है जिससे किसी का नुक्षान ना हो ना कि कोई आरजकता फेले अरे दूसरे लोग तो तरह तरह की बाते करते पड़े लिके होकर इन सब्दों का परियोग करते हैं लेकिन पहला उधारन जादू गोड़ा मैंने पहले भी रखा है जादू गोड़ा में जो इरुनेयम का खनान होता है उसमें 47% महिलाओं को संभोग करने की इच्छा नहीं है उस रेडियोशन के कारण फिर भी आप कोड़ रहें इसके मतलम जनवारी है मैं लोजिकली बात करता हू जादू गोड़ा की रिपोर्ट है सोव में 47 महिलाओं मने साब सब्सब्द में सुन लिजे लोजिकली बात करें सेक्स करने कुन में इच्छा नहीं है जिससे संसार चलता जिससे हम और आप दुनिया में आया है फिर भी आप जमीन कोड रहे हैं फिर भी क्यों क्यों कि हम ल लोका इस्टिल कंपणी कुछी दूसरे राज में है वहाँ जीरो पॉलूशन तो हम जानुवार ही है ना जो हमारे पॉलूशन हैं हम कैंसर से आपके दुवे से मर जा रहे हैं और आपका कैपैसिटी नहीं कि दूसरे राज में एक परसंट पॉलूशन निकाल सके यही कंप और कुछ इनविट्स हैं CCL, BCCL और ECL आज बेरमो में जाए नौस सुनियानमे सलकलीज है बताए नौस सुनियानमे सलकलीज कौन सा समय धानिक है इस परकार का छेड़चार हो रहा है यहां के कानूनों के साथ यहीं आप NCL है आपका सिंग्रोली मद्धिपर्दिश में यहां घर तोड़ते हैं तिसल्द हमने कानून जानवर हैं यह लोग हमें इनसान ही नहीं मानते हैं तो फिर अपकिस नियाल और कानून की बात करते हैं हजारों C&T कानून पेंडिंग पड़े हैं हजारों हत्याई हो चुकी है जमीन विबाद को लेकर साप सब्दों में इसलिए मजबूरन मुझे इस पीड़ा के साथ इन सब्दों को रखना पड़ रहा है जमीन हैं तो क्यों नहीं जाता है मुखमंद्री करने के विब कारें के लिए क्या आप सम्झां नहीं पारे हैं SARAH समझना नहीं चाथ एक इंटर्स नहीं है देखेए, हम लोग को राजनितीन गंड्ने का आज भी इन्टेस्स नहीं, जब हम लोग राजनितीन कारें और जब आज उनको बारता नहीं करेंगे तब हम अप कहेंगे, उनको एक परती मन नदर को बुलाना चाहिए। कि सबसे पहले बात हैं अंदोलन का इसटार्ट दामोदर नदी में हुआ इसलिए लिए चुनाओं का फैसला भी दामोदर नदी के किनारे से होगा और जो कोईला के कोईला में जो आग होती है फिलार वहां के लोग के दिल में आग है क्यूं करण कि सब्जद सोसन वहां देखा है तो इसलिए बाकी जो लोग आए उनका स्वागत करते हैं लेकिन वह आयें और जलबाजी में तुरंट पाटी का निर्मान करने लगें एक बार अनुभावी हैं जारकन अंदोलन कारी हैं राइटर फाइटर दोनों है लेकिन यही खाना चाहेंगे सबका एक टाइम और पिरियड होता है आपने बड़ी बात कही है पुजिनफूर्ब आपने एक बाइट दिया है अपने छेत्र में जी हमने उस बाइट को दोरा देते है हमने कहा है कि उनका समय उन्हीं सो पचासी का था जब बेंट लेके लंबे लंबे चक्के लगा सकते हैं उनका सम्मान करते हैं अब 2030 आया है अब सुबंगिल शुरी कुमार यादाओ इन खिलाडियों का समय है तो इनको आसिरबाद दे इनको गाइडलाइन करें कि कहा निकल कर दिया है कि 24 में आकी रस्ता हमारे पास होई है हां रस्ता होई है चुनाओ में हम लोग जाएंगे बिल्कुल जाएंगे पाटी गोशने कब तक कर रहे हैं अठारे होने इस या 20 आठारों को जो समयलन हो रहा है उस तिन कुछ चर्चाएं होंगी तो आज की खबर में बस नहीं बने रहे सेमपी न्यूज के साथ अपना ख्याल रखें क्योंकि आप से हम आपे हमारी ताकत लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे फेस्बुक पेस को फॉलो और लाइक जरूर करें तो वहीं बिश्तित खबरों के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब ज निवाद